हम दोलो है अलग अलग, हम दोलो है जुदा जुदा, ओओ, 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 और न जुदे कभी कभी नेते है हम हवा कभा दड़की देखी मूते सीटी बजे हाथ से ताली सला आईला उमा आईगा पूरी आली आली मैं खिलाडी तू अनाडी अरसोते जगते लड़की ते खूंतिल धक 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 धड़के देखो फड़के आख मेरी तन में शोलासा भड़के वार मेरा जब भी होता है कभी न जाये खाली हर ताले की रिता हूं मैं अपनी जेव में चाबी नशकार दोस्तों मैं हूँ अर्नब चक्रवर्ती और आप देख रहे हैं बॉलियूक आज हम सिखेंगे एक आईटेम सॉंग जिसे रीक्रेट किया गया है फ्रॉम दी ओल्ड बॉलिवूड मुवी मैं खिलाड़ी तु अनाड़ी ओरिजिनली कंपोस्ट बाई अनुमालिक रिक्रेटट बाई तनिश बाक्ची चलिए जल्दी से देख लेते हैं इस गाने का कॉड्ज और स्ट्रमिंग पैटन इस गाने का ओरिजिनल की है एस पर यूट्यूग जी शाफ माइनर तो आप फर्स फ्रेट पे केपो डालके बया सकते हैं जो कॉड्स मैं दिखा रहा हूं लेकिन मैंने इसको जी माइनर में बजा है ताकि जो फीमेल सिंगर है वो भी गा पाया है उनके लिए ज्यादा उंचा हो जाएगा नहीं तो हूड, कशाने व जुग स्फरीट हलेवगे सेंग मिजाए वीमेल सेंग जी नंगे वी खरीवगे ऊँग माइनर फटियमें पर त्रीच कह झालने के लिए इसकुंठियन कर दाने फिरस टिए प्रश स्रिंग का देधा है यूजर थैंग प्रीट विट नंगे followed by D7, D7 बयाने के लिए मैंने use किया है मेरा middle और ring finger आप अपना index और middle भी use कर सकते हैं G minor से transition करने में middle और ring finger से easy होता है इसलिए मैंने middle और ring finger use किया है middle finger on the second fret of the fourth string, ring finger on the second fret of the second string, the third and first string remains open यही तीन chord में आप पूरा गाना का सकते हैं लेकिन मैंने एक और extra chord लगाया है वो है E flat, E flat जो G minor shape है उसी को hold कीजिए, सिर्फ अपना जो middle finger है उसे slide करके लाइए on the third fret of the third string and जो ring finger है उसे वहीं पे रहने दीजिए on the third fret of the second string this is your E flat, the first finger or the index finger remains on the first fret of the first string and the fourth string remains open E flat major chord इसके इलाबा अगर आपको F major के साथ साथ उसका relative minor, D minor बजाना है तो कुछ-कुछ जगा पर आप यूस कर सकते हैं, but that is completely up to you मैंने इस गाने में use नहीं किया है, लेकिन आप अगर चाहते हैं तो ज़रूर use कर सकते हैं इसका strumming pattern भी मैंने बहुत simple रखा है चलिए G minor chord में demonstrate करते है down, up, chuck, up, up, chuck, up अगर chucking करना आपको नहीं आता है, तो I button में click करके देख लीजिए एक separate video मैंने chucking demonstrate किया है up, chuck, up, b7, up, chuck, up, up, chuck, up, now, up, chuck, up, chuck, up, up, chuck, up, up, d7, down, up, chuck, up, up, chuck, up इसको थोड़ा सा fast करेंगे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिएगा चैनल को कीजिए subscribe, notification bell को कीजिए click ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपको पता चले and stay tuned for more अ जो इसे सम्टने कीजिए तो